बच्चों, अभी हम ईवीएस पढ़ेंगे। ईवीएस का page number twenty nine, good eating habits. आज हम गुड ईटिंग हैबिट्स के बारे में पढ़ेंगे। Good eating habits help us keep healthy. हमें क्या क्या गुड ईटिंग हैबिट्स रखना चाहिए ताकि हम हेल्दी हो सके, आज हम वो पढ़ेंगे। तो देखो यहाँ पे लिखा है wash your hands before eating. आपको खाना खाने से पहले आपको हैंड वॉश करना चाहिए अच्छी तरह से। Wash your hands before eating. फिर लिखा है eat in a clean plate. Eat in a clean plate. आपको क्लीन साफ सुथरे प्लेट में खाना खाना चाहिए। Eat fresh homemade food. Eat fresh homemade food. आप जो भी खाना खा रहे हो आपको बाहर का खाना नहीं खाना चाहिए, घर में जो बना है वो खाना चाहिए, होममेड फूड वो अच्छा होता है आपके हेल्थ के लिए। Eat slowly and chew the foods well. Eat slowly, आपको धीरे धीरे खाना खाना चाहिए और अच्छे से चबा के, ताकि आपको आपका खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो सके। The food well, आपको अच्छी तरह से स्लोली खाने को अच्छे से चबा के सारा खाना खाना चाहिए। फिर नीचे लिखा है do not eat too little. Do not eat too little. आपको कम खाना भी नहीं खाना चाहिए, आपका पेट जितना भरे आपको उतना खाना चाहिए, ज़्यादा या तो ज़्यादा नहीं या तो कम नहीं। फिर लिखा है do not over eat. Do not over eat. आपको इतना सारा खाना भी नहीं खाना चाहिए जिससे आपका हेल्थ खराब हो सकता है। फिर नीचे लिखा है eat fruits wash them before eating. Eat fruit wash before them before eating. आपको जो, जो भी आप फ्रूट्स खाओ उसको अच्छी तरह से क्लीन करके उसको वॉश करना चाहिए और फिर खाना चाहिए। Do not waste food. Do not waste food. खाने को ऐसे वेस्ट नहीं करना चाहिए, आप जितना खाओ उतना आपको कुकिंग करना चाहिए और ऐसे फेंकना नहीं चाहिए। तो ये सारे हैं हमारे गुड ईटिंग हैबिट्स जिससे हमें हेल्दी हो सके और स्ट्रॉन्ग हो सके। Wash, wash your hands before eating, eat in a clean plate, eat fresh homemade food, eat slowly and chew the food well, Do not eat too little, do not over eat, eat fruits, wash them before eating, do not waste food. तो हमें खाना खाने से पहले अच्छे से हैंड वॉश करना चाहिए, क्लीन प्लेट में खाना खाना चाहिए, होममेड फूड जो घर में बना है उसको खाना चाहिए। हमें खाने को स्लोली चबा चबा के अच्छे से खाना चाहिए। हमें ना कम खाना चाहिए और ना ज़्यादा खाना चाहिए। फ्रूट्स को अच्छे से धो के वॉश करके उसको उसको खाना चाहिए और खाने को ऐसे वेस्ट नहीं करना चाहिए। तो ये सारे हैं हमारे गुड ईटिंग हैबिट्स। आपको ये वाला चैप्टर अच्छे से रीडिंग करना है।